नमस्कार, मैं Vipin Bansal, Vastu कंसल्टेंट। हमेशा की तरह आज फिर एक नए विषय पर चर्चा करते हैं। आज का जो विषय है वो है आपका कोई भी काम समय पे पूरा नहीं होता और उस काम के लिए आपको पैसा भी ज़्यादा खर्च करना पड़ता है और फिर भी कोई संभावना नहीं होती कि आपका काम पूरा होगा या नहीं होगा। आज इस विषय पर चर्चा करते हैं। आज जो चर्चा करेंगे, जिस भी व्यक्ति का बेडरूम दक्षिण के भाग में बना हुआ है और बेड दक्षिण की दीवार पर लगा हुआ है, जो बेड का सिरहाना है वो दक्षिण की दीवार पर है। आपके सोते हुए पैर उत्तर दिशा की ओर होते हैं और आपका सिर दक्षिण दिशा में होता है। ऐसे में आपके जो बेड के लेफ्ट में और राइट में दोनों तरफ खिड़की आ जाती है तो आपके अपने काम समय पर पूरे नहीं होंगे, पैसा भी ज़्यादा खर्च करना पड़ेगा और फिर भी संभावना नहीं होगी कि आपका काम पूरा होगा या नहीं होगा। जो बात मैं आपको बता रहा हूँ वो अपने अनुभव की बात बता रहा हूँ, आप भी अपने यहाँ ज़रूर चेक करें। आपको लगता है कि आपका बेड दक्षिण की दीवार पर है और बेड के लेफ्ट और राइट में दक्षिण की दीवार पर खिड़की है और आपके काम समय पे पूरे नहीं होते, तो उसके लिए मैं आपको कुछ छोटे-छोटे उपाय बताता हूँ, जो उपाय आप इजी वे में अपने यहाँ कर सकते हैं। जो आपकी लेफ्ट और राइट में जो खिड़की बनी हुई है, खिड़की के जो पल्ले हैं उनके अंदर जो शीशा लगा हुआ है, आजकल हर खिड़की में शीशा लगाया जाता है, ठोस पल्ले वाली खिड़की नहीं बनाई जाती। पल्ले के अंदर जो शीशा लगा हुआ है, आपने उस शीशे को बंद करना है। अंदर और बाहर दोनों तरफ ब्राउन कलर का पेपर लगाकर उसे अच्छे तरीके से बंद करें। पल्लों को बंद करके जो खिड़की के अंदर जो झिरी होती है, जो गैप होता है, उनको भी अच्छी तरह सील पैक करना है। चारों तरफ टेप लगाकर उन्हें अच्छी तरीके से बंद करना है। इसी के साथ आपको एक काम और करना है, जो आपकी खिड़की है इसके ऊपर आपने मोटे भारी वजन के पर्दे लगाने हैं, जिससे कि बाहर की रोशनी अंदर बिल्कुल भी ना आए। और जो पर्दों का रंग होना चाहिए वो रेड कलर का होना चाहिए। यदि आप अपने यहाँ ये काम कर लेते हैं तो मेरा अपना ये मानना है कि आपके काम अपने बनने शुरू हो जाएंगे। जिस काम में आपका समय लगता है वो काम आपका समय से पहले पूरा हो जाएगा और पैसा भी ज़्यादा खर्च नहीं होगा। इसी तरह अगले प्रोग्राम में फिर एक नए विषय पर चर्चा करते हैं। तब तक के लिए नमस्कार।